हेलो स्टूडेंट्स, मैं सूरज कुमार आप लोगों का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं hyperbola के क्वेश्चंस को, जो अभी हम लोग तीन लेक्चर्स में हम लोग hyperbola के टॉपिक को डिस्कस किए, जिसमें हम लोग स्टैंडर्ड फॉर्म को देख लिए, शिफ्टेड फॉर्म देख लिए, इंक्लाइंड फॉर्म देख लिए, और पिछले लेक्चर में हम लोग जनरल इक्वेशन ऑफ hyperbola को भी देख लिए। तो उनसे जितना भी क्वेश्चन बन सकता है, उनसे जितना टाइप का क्वेश्चन निकल सकता है, सारे टाइप्स के क्वेश्चन को आज हम लोग डिस्कस करेंगे, बारी बारी से देखेंगे और हर एक टॉपिक के क्वेश्चन को कवर करेंगे। जितना हो सकता है उतना क्वेश्चन आज हम लोग देखेंगे। तो पिछला लेक्चर्स आप पहले देख लें, उसके बाद ये लेक्चर देखिएगा, क्योंकि बिना थ्योरी के आपको क्वेश्चन समझ में नहीं आएगा। सारा MCQ क्वेश्चन आज हम लेंगे, लेकिन पहले थ्योरी आप समझ लें, बिना थ्योरी के आपको क्वेश्चन समझ में नहीं आएगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे है, यहाँ पे हम पांच क्वेश्चन लिखे हुए हैं, इसके बाद धीरे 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 करके हम और भी क्वेश्चंस लेंगे। ठीक है, तो शुरू का पांच क्वेश्चन सबसे पहले देखिए, यहाँ पे है पहला question, no part of the hyperbola x square by a square minus y square by b square is equal to one lies between which of the following. मतलब इन चारों रीजन्स में से कौन सा रीजन में इसका कोई पार्ट लाई नहीं कर रहा। तो सबसे पहले देखना होगा कि ये जो hyperbola है, ये जो hyperbola है, ये किस hyperbola को रिप्रेजेंट कर रहा है। ये कॉन्जुगेट वाला फॉर्म है क्या नॉर्मल वाला स्टैंडर्ड फॉर्म है? तो दिख रहा है कि हाँ, ये नॉर्मल वाला स्टैंडर्ड फॉर्म है। अगर ये नॉर्मल वाला स्टैंडर्ड फॉर्म है और ये बोल रहा है कि इन चारों रीजन, मतलब एक्स माइनस टू ए से लेके x is equal to two a, x is equal to minus two a से x is equal to two a तक, x is equal to minus a से x is equal to a तक, मतलब ऐसा ये चार रीजन दिया हुआ है और चारों रीजन में से ये hyperbola कहाँ पे लाई नहीं कर रहा, सबसे पहले यही बताना है। तो चलिए हम यहाँ पे ड्रॉ करके दिखाते हैं कि hyperbola लाई पे hyperbola कहाँ पे लाई नहीं करेगा। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। इस hyperbola को सबसे पहले हम ड्रॉ कर ले रहे हैं और पहले हम एक एक लाइन को देखते हैं, चेक करते हैं। तो ये आपका ये hyperbola रहा, ठीक है, और इसका ये ट्रांसवर्स एक्सिस का इक्वेशन कितना होता है, y is equal to zero, और ये कॉन्जुगेट एक्सिस का इक्वेशन कितना होता है, x is equal to zero. ठीक है, तो इसका रीजन कहाँ पे लाई नहीं करेगा, सबसे पहले तो आपको ये जानना होगा इसका रीजन कहाँ नहीं है। मतलब ये वाला पार्ट ये कहाँ कहाँ तक नहीं जा सकता, ये तो इन्फाइनाइट तक इधर जाएगा, राइट भी बढ़ेगा ऊपर भी बढ़ेगा। ये देखिए, ये तो इधर नीचे नीचे भी जाएगा, मतलब नीचे भी जाएगा और राइट भी जाएगा ये पार्ट। ठीक है, अब इस पार्ट वाला को देखते हैं, इधर वाला को, ये भी इधर इन्फाइनाइट तक जाएगा, मतलब इधर ऊपर भी जाएगा और लेफ्ट भी जाएगा, और ये भी इधर नीचे भी जाएगा और लेफ्ट भी जाएगा। मतलब इसका पूरा जितना भी रीजन है कोऑर्डिनेट, इसका कार्टेशियन प्लेन में पूरा रीजन तो ले रहा है इधर भी और इधर भी, बाकी कहाँ रह रहा है। मतलब ये वाला रीजन देखिए, ये वाला रीजन इन दोनों कर्व के बीच का एक ही कर्व है, मतलब दोनों पार्ट के बीच वाला रीजन देखिए, यहाँ पे hyperbola कहीं है ही नहीं ये वाला एरिया में।
ये वाला एरिया में, ये वाला जो एरिया है यहाँ से यहाँ तक में, इसमें तो कहीं hyperbola है ही नहीं, तो वही तो पूछ रहा है कि hyperbola कहाँ से कहाँ तक नहीं है, ठीक है। तो देख लेते हैं कहाँ से कहाँ तक नहीं है। सो तो कहाँ से कहाँ तक नहीं है, तो अगर यहाँ से यहाँ तक नहीं है, मतलब अगर इसके, इसके सीधे में एक हम लाइन ड्रॉ कर दें और इसके भी सीधा में एक लाइन ड्रॉ कर दें जो कि कॉन्जुगेट एक्सिस के पैरेलल है, मतलब ये वाला एरिया कहीं पर भी hyperbola नहीं आएगा, ठीक है। और उसी टाइप से हम लोग को ऑप्शन भी दिया हुआ है। तो x is equal to minus two A से लेकर x is equal to two A तक, तो सबसे पहले जो रेड वाला लाइन है इसका इक्वेशन हम लिख लेते हैं ताकि पता चल जाएगा रीजन क्या है। तो ये देखिए, ये तो वर्टेक्स को टच कर रहा है और वर्टेक्स सेंटर से कितना डिस्टेंस पे होता है, तो ए डिस्टेंस पे, इसका इक्वेशन हो जाएगा x is equal to A और इसका डिस्टेंस हो जाएगा x is equal to minus A. तो दो रीजन आपको दिख गए और यही दोनों के बीच में hyperbola नहीं है, तो देख लीजिए कौन सा ऑप्शन है। तो आपको सेकंड वाला ऑप्शन मैच कर रहा है कि इसके बीच में hyperbola नहीं है। तो ये कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, अगर आप ढंग से थ्योरी पढ़े, जो पढ़ाए आपको तीन लेक्चर में, अगर वो थ्योरी जब ढंग से पढ़े तभी आपको ये क्वेश्चन समझ में आएगा, नहीं तो फिर नहीं आएगा। बहुत ही कॉन्सेप्ट का यूज होगा यहाँ पे, ठीक है। तो चलिए ये वाला क्वेश्चन अगर आपको हो गया तो सेकंड वाला क्वेश्चन हम देखते हैं। The eccentricity of the hyperbola is root under five by two. कोई एक hyperbola उसका इसेंट्रिसिटी कितना दिया हुआ है, root five by two. Then its length of latus rectum, तो उसके लेटस रेक्टम का लेंथ पूछ लिया है, ठीक है। ऑप्शन क्या है, one by four into two A, one by two into two A, two by three into two A और one by three into two A, ठीक है। तो चलिए इसका लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम निकालते हैं। इस क्वेश्चन में एक चीज़ आप नोटिस किए होंगे कि इस क्वेश्चन में आपको कुछ बोला नहीं है कि कॉन्जुगेट hyperbola ले कि नॉर्मल वाला hyperbola ले कि कौन सा hyperbola ले। तो अगर कुछ भी नहीं, hyperbola के बारे में कोई डेटा आपको नहीं दिया रहेगा कि कॉन्जुगेट ले कि स्टैंडर्ड वाला नॉर्मल फॉर्म ले, तो आप क्या कीजिएगा, स्टैंडर्ड वाला नॉर्मल फॉर्म लेंगे, जो हम पहला फॉर्म पढ़ाएँ वो वाला लेंगे, ठीक है। इसमें बोला नहीं है, अगर लिख देता कि स्टैंडर्ड फॉर्म है नॉर्मल वाला तो ठीक है, चाहे इक्वेशन लिख देता तो भी ठीक था, लेकिन यहाँ पे कुछ नहीं बोला है, तो कुछ नहीं बोला है तो आप सीधे डायरेक्टली वही स्टैंडर्ड फॉर्म लेंगे नॉर्मल। हम लोग सेकंड वाला क्वेश्चन देखते हैं, क्या है, the eccentricity of a hyperbola is root under five by two, then its length of latus rectum is. तो मतलब बोल रहा है कि कोई एक hyperbola है जिसका इसेंट्रिसिटी कितना दिया हुआ है, रूट फाइव बाई टू दिया हुआ है, ठीक है। और उसका चार ऑप्शन है कि इसका लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम, उस hyperbola का जो लेटस रेक्टम है उसका लेंथ हम लोग को निकालना है, तो उसका लेंथ हम लोग कैसे निकालेंगे, चलिए देखते हैं। किसके फॉर्म में दिया, ए के फॉर्म में दिया। लेकिन यहाँ पे एक दिक्कत है इस क्वेश्चन में, क्या दिक्कत है कि इस क्वेश्चन में नहीं बोला है कि हम नॉर्मल फॉर्म ले स्टैंडर्ड का कि हम कॉन्जुगेट फॉर्म ले। तो अगर कुछ नहीं बोला है तो आप सीधे से नॉर्मल फॉर्म स्टैंडर्ड वाला ले लेंगे, ठीक है। तो कौन वाला फॉर्म है, ये वाला, x square by A square minus y square by B square is equal to one, ये वाला फॉर्म आप लेंगे अगर कुछ नहीं बोला है तो, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम देखते हैं क्या दिया, लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम निकालना, ई, ई दिया हुआ है root under five by two, और हम लोग को निकालना क्या है, two B square by A निकालना, यही होता है लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम, यही ना होता है, ठीक है। तो और एक फार्मूला आपको हम पढ़ाए, एक फार्मूला क्या पढ़ाए हैं इस hyperbola के लिए, बी स्क्वायर बराबर A square E square minus one. ये फार्मूला यूनिवर्सल है, सब जगह यूज होता है, आपको पता ही है। तो अगर ये फार्मूला यूनिवर्सल है तो ये बी स्क्वायर के जगह A square E square minus one को यहाँ पे पुट कर दीजिए। तो पुट कर देने से क्या आ जाएगा, तो टू और बी स्क्वायर के जगह A square E square minus one और अपॉन में नीचे क्या है, ए है, तो यहाँ से ए से ए कैंसिल हो गया और बच गया क्या, two A E square minus one. तो ई स्क्वायर क्या है, ई है रूट फाइव बाई टू, तो ई स्क्वायर हो जाएगा five by five by four minus one. तो यहाँ पे जैसे देखेंगे तो यहाँ से आपका आ जाएगा टू ए और ये आपका आ जाएगा फाइव फोर, ये वन बाई फोर, ठीक है। तो इसको इस तरह से लिख सकते हैं। ऑप्शन में देखिए क्या ऑप्शन दिया, one by four into two A, one by two into two A, कौन सा मैच करेगा, देखिए one by four into two A यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। तो one by four into two A आपका आ रहा है लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम, ठीक है। तो इस तरह से आप निकाल सकते हैं, आपको सेकंड फर्स्ट वाला ऑप्शन मैच कर रहा है, ठीक है। अब थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। In a hyperbola E is equal to nine by four, मतलब इसेंट्रिसिटी दिया nine by four and the distance between directrix is three, मतलब दो डायरेक्ट्रिक्स से दोनों डायरेक्ट्रिक्स के बीच में डिस्टेंस थ्री है, ठीक है। तो और क्या दिया हुआ भाई इसमें, तो then length of transverse axis, इसमें ट्रांसवर्स एक्सिस का इक्वेशन पूछ लिया है, ठीक है। चलिए निकालते हैं। कैसे निकालेंगे, तो बड़ा ही आसान है, आप अगर थ्योरी ढंग से पढ़े तो आपको समझ में आ जाएगा। एक hyperbola है, उसमें इसेंट्रिसिटी नाइन बाई फोर दिया हुआ है, ठीक है। तो चलिए, इसमें भी hyperbola का कोई ज्ञान दिया हुआ है कि नॉर्मल वाला फॉर्म ले कि कॉन्जुगेट वाला फॉर्म ले, नहीं दिया, ठीक है। नहीं दिया है तो हम लोग नॉर्मल वाला फॉर्म लेके चलेंगे। तो नॉर्मल वाला फॉर्म लेके चलते, ई दिया हुआ कितना, नाइन बाई फोर, और डिस्टेंस बिटवीन the directrix, मतलब दो डायरेक्ट्रिक्स, यहाँ पे दोनों डायरेक्ट्रिक्स के बीच में डिस्टेंस थ्री है। या देखिए डायरेक्ट्रिक्स है ना, एक सिंगुलर होता है डायरेक्ट्रिक्स, बच्चा लोग बहुत कंफ्यूज होता है। ये सिंगुलर एक डायरेक्ट्रिक्स का बात करता है, इसी का प्लूरल लिखा है देखिए, है ना। तो दोनों डायरेक्ट्रिक्स के बीच में थ्री है डिस्टेंस, तो एक दोनों डायरेक्ट्रिक्स के बीच में डिस्टेंस कितना होता है, two A, two A by E, two A by E, किसमें, स्टैंडर्ड फॉर्म में, टू ए बाई ई। और यही अगर हम लोग को क्या रहता, कॉन्जुगेट फॉर्म रहता तो कितना हो जाता है, टू बी बाई ई हो जाता है। तो टू ए बाई ई देखिए जैसे ये वाला फॉर्म है, तो सेंटर से इसका डायरेक्ट्रिक्स का डिस्टेंस ए बाई ई और फिर इधर ए बाई ई, तो दोनों, दोनों डायरेक्ट्रिक्स के बीच में डिस्टेंस कितना हो जाएगा, टू ए बाई ई। और अगर ये कॉन्जुगेट वाला रहता तो क्या होता है यहाँ पे इक्वेशन इसका, यहाँ पे बी बाई ई होता है और यहाँ पे बी बाई ई होता है और दोनों के बीच में distance two B by E हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे कुछ डेटा नहीं दिया है hyperbola के बारे में, तो हम लोग यही वाला लेके चलेंगे, ठीक है। ये ध्यान में रखेंगे, एग्जाम में बहुत सारा, अ, होता है कंफ्यूजन कि कौन सा hyperbola हम लोग ट्रीट करेंगे। तो टू ए बाई ई कितना दिया हुआ भाई, तो थ्री दिया हुआ है, थ्री दिया हुआ, तो टू ए अपॉन ई, ई का वैल्यू कितना नाइन बाई फोर है, तो nine by four is equal to three, ये फोर चल जाएगा ऊपर, तो two A is equal to twenty seven by four. और हम लोग को निकालना क्या है, लेंथ ऑफ ट्रांसवर्स एक्सिस। तो लेंथ ऑफ ट्रांसवर्स एक्सिस कितना होता है, टू ए ही तो होता है, टू ए ही तो होता है, तो टू ए का वैल्यू कितना आ रहा है, सत्ताईस बटे चार। अब ये आपका, आप कहेंगे सर आप ट्रांस ये नॉर्मल फॉर्म लेके निकाले हैं, अब कॉन्जुगेट फॉर्म से हम अगर निकालना चाहेंगे तो कुछ तो बोला नहीं क्वेश्चन में, तो चलिए एक ट्राई हम लोग कॉन्जुगेट फॉर्म से भी लेते हैं, ठीक है। तो कॉन्जुगेट फॉर्म से हम लोग ट्राई लेते हैं एक, तो कॉन्जुगेट फॉर्म में ट्रांसवर्स एक्सिस का लेंथ कितना होता है, टू बी होता है, टू बी होता है, तो हम लोग उसमें टू बी निकालना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं, तो ई दिया नाइन बाई फोर और टू बी बाई ई कितना आएगा भाई, थ्री दिया हुआ है, ये आपका निकल गया सत्ताईस बटे चार, ठीक है। इसमें सत्ताईस बटे चार आ रहा है कि नहीं वो भी चेक कर लेते हैं। तो टू बी बाई ई, तो टू बी और ई का वैल्यू कितना है nine by four is equal to three, तो two B into four by nine is equal to three, तो टू बी का वैल्यू आ गया सत्ताईस बटे चार। मतलब आप जो hyperbola ले आपका आंसर सेम रहेगा, ठीक है। अगर आप कॉन्जुगेट लेंगे फिर भी आपका ट्रांसवर्स एक्सिस का लेंथ वही आएगा, अगर आप नॉर्मल वाला स्टैंडर्ड फॉर्म लेंगे फिर भी आपका वही आएगा, ठीक है। तो अब जो hyperbola लेना चाहते हैं, कुछ यहाँ पर लिखा नहीं, अब जो वाला लेंगे उसी में आंसर वही आएगा। लेकिन आपको ध्यान में क्या रखना है कि इसमें स्टैंडर्ड वाला में, इस नॉर्मल स्टैंडर्ड फॉर्म में आपका टू ए होता है लेंथ ऑफ ट्रांसवर्स एक्सिस, और कॉन्जुगेट hyperbola में टू बी होता है लेंथ ऑफ ट्रांसवर्स एक्सिस, ये आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब अगला क्वेश्चन क्या है, ये तो आपका हो गया, इसका आंसर कितना सत्ताईस बटे चार आया। अगला equation of transverse axis of the hyperbola x plus three whole square by sixteen minus y by two whole square by nine is equal to minus one. तो इसमें क्या है कि ये एक hyperbola है, लेकिन ये शिफ्टेड hyperbola आपको दिख रहा है और कॉन्जुगेट वाला शिफ्टेड है, है ना, माइनस वन है, कॉन्जुगेट वाला शिफ्टेड hyperbola है। तो इसका ट्रांसवर्स एक्सिस का इक्वेशन पूछा है। तो सबसे पहले इस hyperbola को हम ड्रॉ करते हैं, ठीक है। hyperbola को ड्रॉ करते हैं, आपको आसानी होगा समझने में, वैसे ड्रॉ करने की जरूरत नहीं है, लेकिन हम एक बार यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए ये कॉन्जुगेट वाला है, तो इसका सेंटर क्या होगा भाई, तो यहाँ पे प्लस है तो माइनस थ्री और यहाँ पे माइनस है तो प्लस टू, तो इसका सेंटर कितना हो जाएगा minus three comma two. Hyperbola का सेंटर वही होगा माइनस थ्री कॉमा टू, ठीक है। तो ये कॉन्जुगेट वाला इधर माइनस वन है, यही कॉन्जुगेट वाला hyperbola, इसका सेंटर क्या हो जाए यहाँ पे, माइनस थ्री कॉमा टू आ गया इसका सेंटर। अगर ये minus three comma two centre आ गया तो आप देखिए ये इसका ट्रांसवर्स एक्सिस है, यही वाला, यही ट्रांसवर्स होगा इसमें, ये कॉन्जुगेट हो जाएगा। निकालना किसका इक्वेशन है, ट्रांसवर्स इक्वेशन, ट्रांसवर्स एक्सिस का इक्वेशन निकालना। तो अब हम लोग देखेंगे चूंकि ये कहीं मुड़ा नहीं है, इंक्लाइंड नहीं है, इंक्लाइंड वाला फॉर्म नहीं है, ये हमारा सीधा वाला ही फॉर्म है, बस शिफ्ट किया हुआ है, तो सीधा वाला ही फॉर्म है। तो इसका जो इक्वेशन, इसका ये वाला जो लाइन है ट्रांसवर्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस के पैरेलल है, ठीक है। तो देखिए कहीं पर ये होगा आपका, मान के चलिए यहाँ कहीं इसका, यहाँ कहीं ओरिजिन है, ये वाई एक्सिस है, ये कोई एक्स एक्सिस, और यहाँ से शिफ्ट करके इसको यहाँ ले आया, ठीक है। वाई एक्सिस का इक्वेशन होता है x is equal to zero, और ये पैरेलल है वाई एक्सिस का, पैरेलल है वाई एक्सिस का, इसका ट्रांसवर्स एक्सिस। तो कितना शिफ्टेड है, माइनस थ्री डिस्टेंस शिफ्टेड है, माइनस थ्री डिस्टेंस इधर शिफ्टेड है, माइनस थ्री डिस्टेंस शिफ्टेड है, माइनस थ्री। तो इक्वेशन क्या हो जाएगा, तो x is equal to minus three मतलब x plus three is equal to zero. आपका इक्वेशन ऑफ ट्रांसवर्स एक्सिस आ गया। आप इस तरह से ही एनालाइज करेंगे, ठीक है। क्या कहाँ ऑप्शन आपको देखिए तो एक्स प्लस थ्री, हाँ ये option A, x plus three is equal to zero. इस तरह से आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन आप एग्जाम में क्या कर सकता है, आपको घुमाने के लिए आपको समझाते थे। ये जो इक्वेशन लिखा हुआ है x plus three by sixteen और माइनस वाई माइनस टू का स्क्वायर बाय नाइन बराबर माइनस वन, इसको क्या करेगा आपको हम समझा देते थोड़ा सा। इसको इस टाइप से लिख देगा, ये इसको इधर ले जाएगा, y minus two का square minus nine minus x plus three का स्क्वायर माइनस सिक्सटीन बराबर वन। अब बोलिए सेम इक्वेशन है, अब इसमें क्या किया अब चेक कीजिए। आप क्या किया है कि y वाला को पहले लिख दिया, फिर x वाला को लिखा, और यहाँ वन के जगह माइनस वन के जगह वन हो गया। इसी को क्या किया, माइनस वन को इधर ले आया, बाकी सब टर्म को उठा के उधर ले गया, ठीक है। ले गया तो क्या हुआ, लेकिन आप सोचेंगे कि ये नॉर्मल वाला नॉर्मल वाला स्टैंडर्ड फॉर्म है, नॉर्मल वाला स्टैंडर्ड फॉर्म है। ये नॉर्मल वाला स्टैंडर्ड फॉर्म में क्या होता है, पहले x होता है फिर y होता है, अब बीच में माइनस रहता है। अब कॉन्जुगेट में भी क्या होता है, पहले x होता है फिर y होता है, लेकिन यहाँ माइनस वन होता है। लेकिन कॉन्जुगेट वाला में यहाँ पे चेंज करके क्या किया, पहले y है फिर x है। हम जनरली आपको समझाने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे देखिए कहना हम ये चाह रहे हैं कि जैसे ये आपका स्टैंडर्ड फॉर्म है, x square by a square minus y square by b square is equal to one, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं, इसमें कोई दिक्कत होना भी नहीं चाहिए, ठीक है। अब कॉन्जुगेट फॉर्म क्या है, x square by a square minus y square by b square बराबर माइनस वन, ये वाला हम इसको कहना चाह रहे हैं, इसमें क्या परिवर्तन कर सकता है ये देखिए। इस x y square by b square को इस साइड लेके आइएगा तो प्लस में आएगा माइनस वाला, इसको भी उठा के ले आइए तो ये एक्स वाला को तो ये माइनस में आ जाएगा, और ये माइनस वन को एल एच एस में लेके आइए तो आपका ये वन बन जाएगा। मतलब हम कहना ये चाह रहे हैं, इसको ऐसे लिख सकते हैं y square by b square minus x square by a square, sorry है ना यहाँ ए है, ए स्क्वायर बराबर वन। अब बात कीजिए आप, तो इसको लगेगा कि स्टैंडर्ड फॉर्म है नॉर्मल वाला, लेकिन ये नॉर्मल वाला स्टैंडर्ड फॉर्म नहीं है भाई साहब, ये कॉन्जुगेट hyperbola है। इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं, इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं। एग्जाम में आपको दोनों फॉर्म में देखना पड़ेगा। स्टैंडर्ड वाला नॉर्मल फॉर्म में क्या होता है, पहले एक्स होता है और फिर वाई होता है, ठीक है। कॉन्जुगेट में भी बताया कि पहले एक्स होता है फिर वाई होता है, लेकिन यहाँ माइनस वन होता है। लेकिन, लेकिन अगर पहले वाई और बाद में एक्स आ जाएगा, ऐसा तो कोनो कंडीशन होते नहीं है, पढ़ाइए नहीं हम आपको। तो आप इंटरचेंज करके देखेंगे कि क्या ये वाला ऐसे बन जा रहा है, क्या ऐसे बन जा रहा है क्या, तो बन जा रहा तो कॉन्जुगेट हो जाएगा, है ना। ये ध्यान रखेंगे, पहले एक्स फिर वाई होना चाहिए। अगर इस टाइप से दे दे पहले वाई फिर एक्स, मतलब इसको घुमा के कॉन्जुगेट वाला बनाना है, ठीक है, तभी आपको क्वेश्चन बनाना है, तो बहुत ज़बरदस्त कंफ्यूज कीजिएगा। तो चलिए आगे देखते हैं। Question number five, in a hyperbola the distance between the foci is three times the distance between the directrix, then its eccentricity is. मतलब क्या कह रहा है कि एक hyperbola है जिसका दोनों फोकस के बीच का डिस्टेंस थ्री टाइम्स है दोनों डायरेक्ट्रिक्स के बीच के डिस्टेंस से, ठीक है। मतलब बोल रहा है कि दोनों फोकस का डिस्टेंस कितना होता है, टू ए ही होता है, और वो कितना है, थ्री टाइम्स है किसका, दोनों डायरेक्ट्रिक्स के बीच का डिस्टेंस, यही ना होता है। हाँ, मतलब ये two times focal distance between focus, distance between focus को डी एफ लिख देते हैं और equal two times distance between directrix D D लिख देते हैं। ये थ्री टाइम्स है, थ्री टाइम्स है ना, ये टू, टू डी एफ है ना, sorry D F, D F is equal three D D D, यही, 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 यही क्वेश्चन का कंडीशन है, ठीक है। तो टू ए बराबर three times two A by E. अब इसको बी ई और टू बी बाई ई से भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप कॉन्जुगेट लेके बनाए चाहे नॉर्मल लेके बनाए, आंसर वही आना है, ठीक है। क्या पूछा है इसमें हमको, इसेंट्रिसिटी पूछा है, निकाल दीजिए। देखिए यहाँ से ए से ए कैंसिल हो गया और टू से टू भी कैंसिल हो गया, बच गया E equal three by E, तो ई स्क्वायर बराबर थ्री, तो ई बराबर रूट थ्री आ गया। यही पूछा, देखिए कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, ऑप्शन नंबर डी मैच कर रहा है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग अभी पांच क्वेश्चंस को देखें, इसके बाद फिर आगे के क्वेश्चंस को देखेंगे। यहाँ तक पहले आप एक बार समझे, देखें, नोट करें, फिर आगे हम लोग देख रहे हैं।
तो स्टूडेंट यहाँ पे हम पांच क्वेश्चन और लिए हुए हैं, पांचों क्वेश्चन को आप देखेंगे धीरे धीरे करके हम लोग पांचों क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। कैसे सॉल्व करेंगे, सॉल्व करने के तरीके को देखिएगा। आपसे ये सब क्वेश्चन डायरेक्टली एग्जाम में पूछा जा सकता है। अभी पिछले हम पांच क्वेश्चन बताएं, अभी और पांच क्वेश्चन यहाँ पे हम लिए हुए हैं। तो देखिए क्या है क्वेश्चन कि if the latus rectum of a hyperbola subtend a right angle at its centre then eccentricity क्या होगा इसका, ठीक है। मतलब कोई एक hyperbola है, कोई भी ले, कॉन्जुगेट वाला ले, स्टैंडर्ड फॉर्म ले, चाहे कोई भी hyperbola ले, वो इसका जो लेटस रेक्टम है, इसका जो लेटस रेक्टम है वो क्या कर रहा है, सेंटर पर राइट एंगल सबटेंड कर रहा है। तो पहले hyperbola पर ड्रॉ करते हैं, देखते हैं कैसे ड्रॉ सबटेंड कर रहा है राइट एंगल। ये hyperbola मान के चलिए, और ये इसका फोकस है मान लीजिए, और फोकस से ही क्रॉस करता है लेटस रेक्टम, ठीक। ये लेटस रेक्टम है, और ये लेटस रेक्टम क्या कर रहा है, इसका सेंटर पे, सेंटर कहाँ है, यहाँ पे राइट एंगल सबटेंड कर रहा है। राइट एंगल सबटेंड कर रहा है मतलब नब्बे डिग्री बना रहा है, नब्बे डिग्री बना रहा है। लेकिन ये, ये मान लीजिए सेंटर सी है, तो ये छोटा वाला ट्रायंगल जो है और ये ऊपर वाला ट्रायंगल दोनों कॉन्ग्रुएंट होगा। कॉन्ग्रुएंट कैसे होगा, तो वो आप ज्योमेट्री का कॉन्सेप्ट है, कॉन्ग्रुएंट होगा क्योंकि ये वाला ये वाला बराबर है, ये सेम है, ये दोनों लाइन बराबर होगा, कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, ठीक है। तो फोर्टी फाइव डिग्री करके डिवाइड कर देंगे, ये फोर्टी फाइव और ये फोर्टी फाइव, ठीक है। तो अब हम सारा कुछ मिटा रहे हैं, बस फोर्टी फाइव को रहने दे रहे हैं ताकि आपको कोई भी कन्फ्यूजन ना हो। ये आपका फोर्टी फाइव डिग्री हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ सेंटर से फोकस का डिस्टेंस कितना होता है, ए ही होता है, ए ही होता है। और ये टोटल लेंथ कितना होता है लेटस रेक्टम का, two B square by A. तो हम यहाँ पे आधा लेना है क्योंकि यहाँ से यहाँ तक है, तो बी स्क्वायर बाय ए हो जाएगा, ठीक है। अब थोड़ा ट्रिग्नोमेट्री लगाएंगे, तो यहाँ पे देखिए परपेंडिकुलर और बेस का वैल्यू दिया हुआ है, तो टेन फोर्टी फाइव लगा देंगे, कितना हो जाएगा, परपेंडिकुलर कितना, बी स्क्वायर बाय ए, और बेस कितना, तो बेस ए बाय ओ, बेस ए ही है, कितना है, ए ही है, ए ही है, ठीक है। यहाँ तक आपको कोई दिक्कत है, तो दिक्कत तो होना ही नहीं चाहिए। तो ये टेन फोर्टी फाइव वन है, तो बी स्क्वायर बाय ए और नीचे कितना है, ए ही है। अब इधर ए ई बराबर हो जाएगा बी स्क्वायर बाय ए। तो अब यहाँ से हम लोग को क्या निकल के आ जाएगा, हम लोग से क्या पूछा है, हम लोग से इसेंट्रिसिटी पूछा है, ठीक है। अब देखिए हम लोग के पास एक फॉर्मूला और होता है कि बी स्क्वायर बराबर A square E square minus one, ये फॉर्मूला हम लोगों को होता है। तो बी स्क्वायर के जगह हम ये वाला वैल्यू पुट कर देंगे, क्या करेंगे, पुट कर देंगे। और कोई इसमें डेटा दिया हुआ है तो और कोई डेटा हम लोग के पास नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा ए ई और बी स्क्वायर के जगह A square E square minus one और नीचे ए है, देखिए ए से ए आपका कैंसिल हो गया, ठीक भाई, और यहाँ से ई और ए से ए एक कैंसिल हो गया, ठीक है। अब क्या करेंगे, ई बराबर ई स्क्वायर माइनस वन आ गया, ठीक है। तो इसको हम लोग quadratic equation, quadratic, quadratic equation आ गया, ठीक है, E square minus C minus one. तो ये वाला जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है इसको आप जैसे सॉल्व करेंगे आपका क्या रिजल्ट आएगा, आपका ये आ जाएगा ई का वैल्यू, ठीक है। मेरा निकाला हुआ आप खुद निकालेंगे, ठीक है। तो ई का वैल्यू मेरा कितना आ रहा है, root five plus one by two, ये आप खुद निकाल लेंगे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन आप सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। चलिए आगे वाला क्वेश्चन को देखते हैं। If the length of latus rectum of a hyperbola x square by k minus y square by twenty five by y square by twenty five is equal to minus one is बाईस बटे पाँच, मतलब लेंथ ऑफ लेटस रेक्टम कितना दिया है, बाईस बटे पाँच दिया है, इसेंट्रिसिटी निकालना है। तो चलिए इसेंट्रिसिटी निकालते हैं। आसान आसान सा क्वेश्चन है, ज़्यादा कुछ नहीं है इसमें, बस थोड़ा दिमाग लगाने का जरूरत है। hyperbola देखिए x square by k minus y square by पच्चीस बराबर माइनस वन, मतलब ये कॉन्जुगेट hyperbola है, ये ए स्क्वायर है और ये बी स्क्वायर है, ठीक है। तो कॉन्जुगेट इसको hyperbola है, इसेंट्रिसिटी का लेटस रेक्टम का लेंथ दिया, लेटस रेक्टम का length two A, two A square by B होता है कॉन्जुगेट में, और नॉर्मल में two B square by A होता है। तो इसमें कितना दिया हुआ, बाईस बटे पाँच दिया है, बाईस बटे पाँच दिया है, ठीक है। तो टू और ए स्क्वायर की जगह कितना, के है, है ना, ए स्क्वायर की जगह के, ये वाला ए स्क्वायर होता है, ये वाला बी स्क्वायर होता है, और नीचे बी है, तो बी कितना दिया है, two A square by B, B कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, बाईस बटे पाँच, देखिए कट गया, के का वैल्यू ग्यारह आ गया, के का वैल्यू ग्यारह आ गया, मतलब यहाँ ए स्क्वायर होता है तो ए स्क्वायर का वैल्यू ग्यारह आया, और बी स्क्वायर का वैल्यू ऑलरेडी पच्चीस दिया हुआ। निकालना क्या है, इसेंट्रिसिटी निकालना, निकाल देंगे। क्या फॉर्मूला पढ़ाए हैं, तो फॉर्मूला आपको पढ़ाए हैं कॉन्जुगेट वाला है, तो ए स्क्वायर बराबर B square E square minus one, यही फॉर्मूला पढ़ाए कॉन्जुगेट के लिए। ए स्क्वायर का वैल्यू ग्यारह, बी स्क्वायर का वैल्यू पच्चीस, ई स्क्वायर माइनस वन, इसको लिखेंगे ग्यारह बटे पच्चीस प्लस वन बराबर ई स्क्वायर, ये हो जाएगा छत्तीस बटे पच्चीस बराबर ई स्क्वायर, ई का वैल्यू सिक्स बाय फाइव, ठीक है। कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है, देखिए थर्ड वाला ऑप्शन मैच कर रहा है, ठीक है। इस तरह से हम लोग इसेंट्रिसिटी को निकालेंगे। छोटा छोटा क्वेश्चन है, बस आपको दिमाग लगाने की ज़रूरत है।
आगे क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। Equation of hyperbola with e is equal to root two and having distance between the foci is one. Eccentricity दिया रूट टू और दोनों फोकस के बीच में डिस्टेंस दिया वन। इक्वेशन निकालना hyperbola का, तो चलिए निकालते हैं, कोई दिक्कत नहीं इसमें। इसेंट्रिसिटी कितना दिया, रूट टू दिया है, और दोनों फोकस के बीच में डिस्टेंस कितना दिया है, वन दिया, मतलब टू ए ई दिया, कितना वन दिया, ठीक है। और ई रूट टू दिया है तो टू ए रूट टू बराबर वन, तो ए इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, one by two root two, one by two root two, कोई प्रॉब्लम तो होने का तो दिक्कत नहीं है, one by two root two ही होगा। ए आ गया आपका, और क्या चाहिए, बी चाहिए, ए और बी दोनों चाहिए तभी इक्वेशन निकलेगा। फॉर्मूला लगा दीजिए, बी स्क्वायर बराबर A square E square minus one, तो बस पुट कर दीजिए बी स्क्वायर और ए स्क्वायर का वैल्यू ये वाला कितना हो जाएगा, देखिए ये हो जाएगा चार, चार दूनी आठ, मतलब एक बटे आठ हो जाएगा। और ई क्या है, रूट टू, तो ई स्क्वायर हो जाएगा टू, टू माइनस वन, तो बी स्क्वायर बराबर one by eight into one, तो बी कितना हो जाएगा one by root eight, one by root eight. तो यहाँ पे हम लोग को कौन सा ऑप्शन मैच करेगा वो तो अभी हम लोग देखेंगे। तो बी का value one by root eight आ रहा और ए का वैल्यू रूट एट कितना होता है, two into two into two का रूट, तो टू रूट टू ये भी आएगा ना, टू रूट टू ये भी आएगा, तो बी का भी वैल्यू कितना आ जा रहा है one by two root two, और ए का भी value one by two root two आ रहा है, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, X square by A square minus Y square by B square बराबर वन, यही, यही होता है इक्वेशन। तो बस पुट कर दीजिए, पुट कर देंगे तो आपका आ जाएगा X square by A square, तो कितना है वन बाय ए स्क्वायर, तो वन बाय एट हो जाएगा, और Y square by B square भी वन बाय एट है is equal to one, तो आपका आ जाएगा X square minus Y square बराबर वो एक बटे आठ। कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है वो आप देखें। हाँ आपका डी ऑप्शन मैच कर रहा है, X square minus Y square is equal to एक बटे आठ, ठीक है, क्योंकि इसमें ए का भी वैल्यू सेम आ रहा है, बी का भी वैल्यू सेम आ रहा है, इसलिए नीचे वन बाई एट दोनों में आ रहा है, उसको उस साइड लेके चल गए, कोई दिक्कत नहीं, निकाल सकते हैं ना। तो इस तरह से हम लोग, अ, निकालेंगे इक्वेशन। चलिए अगला वाला देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, क्या है भाई अगला क्वेश्चन, ये तो हो गया ना, हाँ आठ नंबर हो गया। Equation of hyperbola with foci ये दिया हुआ जीरो कॉमा प्लस फाइव और zero comma minus five, eccentricity दिया है फाइव बाई थ्री, तो इक्वेशन निकालना है, तो कैसे निकालेंगे चलिए देखते हैं। आसान सा क्वेश्चन है। तो सबसे पहले देखिए ये किस hyperbola की बात कर रहा है, कॉन्जुगेट hyperbola है कि आपका नॉर्मल वाला hyperbola. तो देखिए फोकस दिया वाई एक्सिस में, फोकस कहाँ है, वाई एक्सिस में, तो वाई एक्सिस में फोकस कब होता है, कॉन्जुगेट hyperbola, मतलब ये वाला फॉर्मेट है इसमें।
है ना, ये आपका कहीं होगा जीरो कॉमा फाइव और जीरो कॉमा माइनस फाइव, तभी कॉन्जुगेट वाला में ही होगा, है ना। और इसेंट्रिसिटी और क्या दिया हुआ भाई इसमें, इसेंट्रिसिटी फाइव बाई थ्री दिया हुआ है, फाइव बाई थ्री दिया हुआ, तो बस कर दीजिए। तो ये वाला वैल्यू कितना देखिए, यहाँ से यहाँ तक कितना होता है, two B by two B E होता है, टू बी ई होता है, कितना दिया है, यहाँ से यहाँ तक पाँच और यहाँ से यहाँ तक पाँच, दस, बी का वैल्यू पाँच, ई दिया पाँच बटे तीन, पाँच पाँच कट गया, बी का बराबर आ गया तीन, बी तीन आ गया, ई मालूम है, ई ए निकालना है तो कॉन्जुगेट वाला में ए कैसे निकलता है, ए स्क्वायर बराबर B square E square minus one, ऐसे निकलता है इसी फॉर्मूला से। कहाँ ये वाला लगाना है और कहाँ ये वाला लगाना है ये तो बता ही दिए, ये स्टैंडर्ड फॉर्म नॉर्मल वाला में और ये कॉन्जुगेट वाला में, है ना। तो लगा दीजिए, बी के जगह पुट कर दीजिए, ए आ जाएगा, ए स्क्वायर और बी स्क्वायर कितना हो जाएगा नाइन, पच्चीस बटे नौ माइनस वन, तो ए स्क्वायर कितना हो जाएगा आपका नौ, और इधर कितना हो जाएगा सोलह बटे नौ, नौ कट गया तो ए का वैल्यू आ गया चार और बी का वैल्यू आ गया थ्री। तो बस लिखिए कॉन्जुगेट में क्या होता है, X square by A square, Y square by B square और बराबर माइनस वन। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन आपका मैच करेगा, देखिए इसमें से दो को तो पहले खारिज हो जाएगा, कौन कौन वाला तो बता देते हैं, जो खारिज होने वाला उसको हम बता दे रहे हैं। आपका ये है वो खारिज होना चाहिए मेरा हिसाब से, और आपका खारिज कौन सा होना चाहिए, ये खारिज होना चाहिए और ये भी होना चाहिए, क्योंकि कॉन्जुगेट hyperbola है। तो कॉन्जुगेट hyperbola में क्या ऑप्शन आ जाएगा, देखिए X square by A square, Y square by B square बराबर माइनस वन, ये होता है ना कॉन्जुगेट hyperbola है। तो X square by A square सोलह हो जाएगा और वाई स्क्वायर बाय नाइन हो जाएगा बराबर माइनस वन। जो भी मैच कर रहा टिक करेंगे, ठीक है। इसमें आपका मैच कर रहा बी ऑप्शन, तो बी ऑप्शन होगा, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन यहाँ पे आप तीनों ऑप्शन डायरेक्टली ऑप्शन से भी छांट सकते थे, क्योंकि इसमें भी वन है, इसमें भी वन है और इसमें भी वन है, और पहले एक्स है, पहले एक्स है, पहले एक्स है, पहले एक्स है, तो वन तो होने का सीने नहीं, माइनस वन होगा, क्यों कॉन्जुगेट वाला फोकस दिया हुआ है ना। तो ऐसे भी कर सकते थे, लेकिन इस तरह का ऑप्शन आपको देगा नहीं। आपको यहाँ पे जैसे वन है तो यहाँ पे और एक माइनस वन दे दिया, अब आपको बनाना मजबूरी हो जाएगा, है ना, आपको बनाना मजबूरी हो जाएगा। तो मान लीजिए यहाँ पे माइनस वन यही था, है ना, तो जो भी ये आपका बी ऑप्शन मैच कर रहा है तो इसको आप देखेंगे इस तरह से बनाएंगे हम लोग इसको। अब अगला क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है, Equation of hyperbola with vertices plus two comma zero और minus two comma zero vertex दिया, फोकस कितना दिया plus minus three comma zero. तो ये तो स्टैंडर्ड फॉर्म नॉर्मल वाला ही, क्योंकि एक्स एक्सिस पे फोकस और वर्टेक्स दोनों है, तो उसका इक्वेशन निकालना है। तो चलिए निकालते हैं। तो एक टू कॉमा जीरो माइनस तो डायरेक्ट ड्रॉ कर लेते हैं आपको समझाने के लिए। वर्टेक्स यहाँ पर है two minus two comma zero और टू कॉमा जीरो, और फोकस कितना थ्री कॉमा जीरो और माइनस थ्री कॉमा जीरो पे, माइनस थ्री कॉमा जीरो पे। तो दोनों वर्टेक्स के बीच में डिस्टेंस कितना होता है, टू ए होता है। तो टू ए बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ से यहाँ तक दो और यहाँ से यहाँ तक दो चार, ए का वैल्यू टू आ गया। अब देखिए टू ए ई यहाँ से यहाँ तक ए ई और यहाँ से यहाँ तक ए ई, दोनों फोकस के बीच का टू ए ई, टू ए ई बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ से यहाँ तक तीन और यहाँ से यहाँ तक तीन छः, टू ए ई है ना, तो ए ई का बराबर थ्री आ गया और ए का वैल्यू टू आया तो टू ई का बराबर थ्री है ना, हाँ तो ई का वैल्यू आ गया थ्री बाय टू, ई का भी वैल्यू थ्री बाई टू आ गया, ए मिल गया। और अगर वो बी चाहिए तो बी निकाल दीजिए ना, बी कैसे निकालेंगे, बी निकालते हैं और बी स्क्वायर बराबर A square E square minus one से निकालते हैं। तो बी स्क्वायर और ए कितना है तो बी स्क्वायर फोर हो जाएगा, ए टू है, ई कितना है ये नाइन बाई फोर हो जाएगा, ई स्क्वायर माइनस वन, तो बी स्क्वायर बराबर फोर, ये आ जाएगा पाँच बटे चार, ये चार चार कट गया, बी स्क्वायर बराबर पाँच आ गया, बी स्क्वायर का वैल्यू मिल गया। और ये ए स्क्वायर कितना हो जाएगा चार, ठीक है, बी ए स्क्वायर और बी स्क्वायर निकल गया। आप इक्वेशन बस लिख दीजिए ना, आपको सोचना क्या है इसमें। आप X square by A square minus Y square by B square बराबर वन, ठीक है, तो एक्स स्क्वायर और ए स्क्वायर का value four, Y square B square का वैल्यू फाइव बराबर वन। तो इस फॉर्मेट में तो दिया नहीं है, तो इस फॉर्मेट में नहीं दिया तो एक काम कीजिए, चार और पाँच का एलसीएम लीजिए, बीस आएगा, तो बीस से total left side right side multiply कर दीजिए। तो इसको बीस से कीजिएगा तो फाइव एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और इससे भी इसको कीजिएगा तो फोर वाई स्क्वायर हो जाएगा और बराबर बीस हो जाएगा। अब देखिए कौन सा ऑप्शन मैच करा, चेक कीजिए, five X square minus four Y square बराबर बीस, कौन सा है भाई, ये वाला है, ये तो प्लस है, तो एलिप्स वाला चीज़ है, इसको तो हटाइए देंगे, फोर एक्स नहीं है, हाँ ये पहला वाला ऑप्शन मैच कर रहा है, five X square minus four Y square बराबर बीस। इस तरह से आप हम क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। बड़ा ही इंपॉर्टेंट टाइप टाइप का क्वेश्चन है, बड़ा एग्जाम में पूछ सकता है भाई, छोटा छोटा क्वेश्चन है लेकिन इंपॉर्टेंट है, आप तो देख ही रहे हैं। और कितना छोटा छोटा कॉन्सेप्ट लग रहा है और तुरंत एक मिनट में क्वेश्चन आपका बन के तैयार हो जा रहा है। तो इस तरह से आप क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। और कितना हम तो ज़्यादा से ज़्यादा कितना क्वेश्चन करा देंगे, जित-, कितना लंबा वीडियो करेंगे, आपको जितना करना खुद से प्रैक्टिस करना। जो प्रैक्टिस शीट हम प्रोवाइड कराए हैं और जो नोट्स आपको हम प्रोवाइड कराए हैं उससे आप प्रैक्टिस करेंगे, जितना ज़्यादा हो सके उतना प्रैक्टिस करेंगे, है ना। जो नोट्स नहीं लिए वो नोट्स ले ले, प्रैक्टिस क्वेश्चन फ्री में उनको मिलता है, है ना। तो आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं, मिलते हैं अगले लेक्चर में। Thank you.